आप देख रहे हैं मेरा पुराना जेनल डॉक्टर संतोष कुमार पाड़ी नियू जनेरेशन के नियू रेमेडिस को प्रहं डिसकस करें उसका सीरी चल रहा है बहुत इंपोड़ेट है आप सबके लिए बहुत सारे विडियोस में बता चुका हूं फिर से रिपीट नहीं है आज का जो इंपोड़ेट मेडिसन है वह है कोला एक्यूमिनाटा जिन दोफ्तों यह पोटेंसी में एवलाएवल है आपको इजिली मिल जाएगा ऑनलाइन इसको ज़रूर खरी दिये और बहुत सारे इंपोड़ेट क्लिनिकल पॉइंट्स पर ये काम करता है उसके बारे जो इसका एक्षिन है वह सर के उपर है एक हो या फिर माइगरेइन हो दोनों तरीके हो सकता है सर में किसी भी जगह पर हो सकता है कारण कोई भी हो स्पेसिपिकली काम करेगा माइगरेन लेफ साइड हो जैसे हमने डिसकस किया था रैशेड का सैंग्यूनरिया है लेफ बात करते हैं नियूरलजिया के उपर नियूरलजिया मतलब सरीर में कहीं भी नर्वस सिस्टम की कोई भी प्रॉब्लम हो उसमें दर्द होता है नर्वस सिस्टम में या फिर नेर्वस में स्नायविक संस्तान में अगर आपका दर्द हो तो कभी भी कहीं भी किसी भी जगह प उठे का मन नहीं करता, काम करने का मन नहीं करता, जैसे कि selenium में आपको मिलेगा, इसमें भी है, debility बहुत ज़्यादा होती है, acid force, selenium, muridic acid, इन जैसे दवाईयों में यह symptom मिलेगा, अगर वो प्रपर से काम नहा करे तो यह cola, बहुत बढ़ा रिजल्ट आता है इसका क्लिनिकली अगर हम इस्तमाल करेंगे आप इसको ले सकते हैं रिपीट कर सकते हैं लुए प्रोटेंशी में रिजल्ट बॉल बढ़े आता है दूसरे दबायों के साथ भी मिलाकर आप यूज करिए लेकिन गैप मैंटेंड करिए एक घ खाना खा लेते हैं और उसके साथ अपच डिस्पेप्सिया जिसको बोलते हैं खटी डखा रहे आना गंदी गंदी डखा रहे आना सही तरीके से डाइजेशन नहीं होना भूक खुल के ना लगना इन तमाम चीजों में बहुत ही असरदार है ये चीज जो है दवाई है आज का इस स्पेसिफिक मेडिशन है बहुत बढ़े काम करता है यह रिजल्ड आता है इंप्रूब एपिटाइट हमने डिसकस किया भूख बढ़ाता है जिनको भूब नहीं लगता प्रपर तरीके से खाना ठीक से हज़म नहीं होता तो भूब क्या लगेगा तो उनके लिए बह ठीक से नहीं हो गा, इस प्रॉब अगर ठीक से नहीं होता, तो इन तमाम चीजों को अपने बौडी के मेटाबोलीजम को ठीक करके, डाइजेशन को ठीक करके ये बहु अए बन करता है और का प्रोब्लम से उनको सक्ति प्रदान करता है, उनमें जो पावर होती है बॉमपि प्रॉब्लम है तो आप यूज करिए रिजल्ट बहुत बढ़े आता है ये दवा बहुत स्पेसिविक है लोर पुटेंशिवी छह बारा थर्टी में अबले दिन में दो से तीन बार आराम से 10-15 दिन दीजिए फिर 10-15 दिन करिए फिर आप दे सकते हैं दूसरे दवाईों के स प्रॉब्लम के लिए तो ये था एक वीडियो चोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो जिन लोगों अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और जो मेरा नया चनल भी है डॉक्र संतोष हंकर इंटरनेशनल उसमें भी हम बढ़य आज के लिए विसने बहुत बदने बाद नमस्कार